देश जहां कोरोना महामारी से जूझ रहा है, ऐसे में प्रवासी और दिहाड़ी मजदूरों का ध्यान रखते हुए गुरुग्राम सेक्टर नौ के वासियों ने राहत राशि इकट्ठा कर दिहाड़ी मजदूर और गरीब लोगों को सूखा राशन वितरित किया। वहीं गुरुग्राम ब्यासी राधा कृष्ण गौशाला में चारे की किल्लत को देखते हुए एक लाख रुपए की राशि दान की। साथ ही मुख्यमंत्री राहत कोष में सेक्टर वासियों से किए गए इकट्ठा राहत फंड में एक लाख इक्यावन हजार की राशि जिला उपायुक्त के माध्यम से मुख्यमंत्री राहत कोष में दान की गई।
देखो जी, यहाँ पे तीन हजार गोवंश है। जो लॉकडाउन में दिक्कत थी वो तो अब नहीं है, उसमें तो कुछ सुधार आ गया है, लेकिन तीन हजार गोवंशों का जिसमें सत्तर मन तूड़ा डेली लगता है, तो सत्तर मन तूड़े का हम हिसाब लगाते हैं तो इनका किल्लत तो ऐसे ही चलती रहेगी। लेकिन समाज से या अपने जितने भी ग्रामवासी जो हमारे बसी गांव के हैं या आसपास के जितने भी हैं, पूरा समाज है, मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि आप <clears throat> समय समय पर आकर थोड़ा थोड़ा जो भी आपसे बन पाए वो गौ माता की तरफ जरूर ध्यान दें।
जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तब युवा शक्ति संगठन भारत एवं R W A sector nine के संयुक्त तत्वाधान में कुछ हमने दान सेक्टर नौ वासियों से इकट्ठा किया था, जो लगभग पाँच लाख के करीब था, जिसमें से हमने कुछ ज़रूरतमंद लोगों को पंद्रह पंद्रह दिन का राशन पैक करके उनको उन तक पहुंचाया। उसके बाद आज फिर हमने मुख्यमंत्री राहत कोष में डी सी साहब को एक लाख इक्यावन हजार रुपये का चेक सौंपा और उसी के साथ पहले गौशाला में चारे की दिक्कत थी, सुनीता जी का यहाँ से कॉल आया तो इक्यावन हजार रुपये की राशि पहले यहाँ पे सौंपी। उसके बाद आज पुनः इक्यावन हजार रुपये का सहयोग गौशाला में संस्था के और आर डब्ल्यू ए के द्वारा सहयोग से यहाँ पे दिया गया।
पहली बार सेक्टर नौ में और सेक्टर नौ वासियों ने जो हमें एक सहयोग राशि दी, लगभग पाँच लाख के करीब दी, जिसमें हमने गरीब लोगों को एक पैकेट बना के भी दिए। एक लाख दो हज़ार रुपये हम गौशाला में भी दे चुके हैं। एक लाख इक्यावन हज़ार रुपये आज हम डी सी साहब को भी दे के आए हैं मुख्यमंत्री राहत कोष में। तो ये सब का ये तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि ये सेक्टर नाइन वासियों की तरफ से दिया गया हुआ है और मैं आपके चैनल के माध्यम से सेक्टर नौ वासियों का सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा भी करना चाहता हूँ।
Thank you for watching our video. Please like our video and subscribe to our channel and hit the bell icon.